क्रिएचर बाहर आता है और वो अना पर अटैक करने वाला होता है, लेकिन तभी एल्विन वहाँ आकर सही समय पर क्रिएचर को पकड़ लेता है और फिर अना उसे चाकू से मार देती है। एल्विन इस क्रिएचर के शरीर को हथियार के रूप में यूज़ करने के लिए अपने पास ही रख लेता है। उधर बॉर्ग का ग्रुप उनके पीछे पीछे चल रहा होता है और एक पॉइंट पर ये दोनों ग्रुप आमने सामने आ जाते हैं। बॉर्ग एल्विन से कहता है कि मुझे अपना बॉक्स वापस चाहिए, तो एल्विन भी कह देता है कि नहीं, हम दोनों के साथ डील हुई थी जिसमें बॉक्स मैंने रखना था और पैकेट्स तुमने, तो अब तुम ये क्यों मांग रहे हो? बॉर्ग फिर अपने साथियों को एल्विन से ज़बरदस्ती बॉक्स छीनने के लिए भेजता है, लेकिन जब एल्विन उस क्रिएचर की बॉडी को हथियार की तरह इस्तेमाल करता है तो बॉर्ग और उसके साथी पीछे हट जाते हैं। अब एल्विन और अना बॉक्स को लेकर फिर से अपना सफ़र शुरू करते हैं और बॉर्ग भी अपने ग्रुप के साथ उनके पीछे पीछे चल रहा होता है, लेकिन एल्विन उन पर ध्यान नहीं देता। कुछ दूर आगे जाने पर एल्विन को क्रिएचर के होने का एहसास होता है, इसलिए वो अना के साथ बॉक्स के पास ज़मीन पर लेट जाता है और बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करता, क्योंकि एल्विन को पता है कि उस क्रिएचर्स को दिखाई नहीं देता, लेकिन वो आवाज़ जरा सी भी करी तो पता लगा लेगा। इसके बाद ज़मीन से एक बहुत बड़ा क्रिएचर बाहर निकलता है और बॉर्ग एल्विन को देखकर अपने साथियों को भी बिना आवाज़ के चुपचाप ज़मीन पर लेटने के लिए कहता है। सभी फिर बॉर्ग का ऑर्डर मानकर ज़मीन पर लेट जाते हैं, लेकिन उसकी टीम में कायम नाम का एक लड़का बहुत ज़्यादा डर जाता है और भागने लगता है और उसके कदमों की आवाज़ सुन लेता है क्रिएचर। फिर वो कायम को मारकर उसे अपने साथ ज़मीन के अंदर लेके जाता है। यह देखकर इन सभी की हालत बहुत खराब हो जाती है। वहीं एल्विन की वजह से अना की जान बच जाती है और वो दोनों अपने सफ़र में आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं। कुछ दूर आगे जाने पर अना नोटिस करती है कि उनकी तरफ़ हज़ारों की तादाद में क्रिएचर इंसेक्ट की फौज तेज़ी से आ रही है। अब इससे बचने के लिए एल्विन और अना के पास जो बॉक्स होता है वो उसके अंदर चले जाते हैं, जिससे सारे इंसेक्ट्स उन्हें बिना कोई नुकसान पहुँचाए उसके ऊपर से निकल जाते हैं। लेकिन इंसेक्ट्स के जाने के बाद जब वो बॉक्स से बाहर आते हैं तो देखते हैं कि बॉक्स की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई है और उसका हैंडल भी टूट गया है, इसलिए वो बॉक्स को वहीं पर छोड़कर आगे बढ़ते हैं। उधर एल्विन का पीछा करता हुआ बॉर्ग और उसका ग्रुप थोड़ी देर के लिए आराम करने के लिए एक जगह पर रुकते हैं, लेकिन लाइला बॉर्ग से कहती है कि अगर हम थोड़ी देर के लिए भी रुके तो वो दोनों हमसे काफ़ी आगे चले जाएँगे और हमसे जल्दी आइलैंड ऑफ़ हैप्पीनेस पर पहुँच जाएँगे। बॉर्ग उसकी बातों को नहीं सुनता, इसलिए लाइला अपनी रस्सी काटकर एल्विन के पीछे जाने लग जाती है। अब बॉर्ग उसे रोकने के लिए उसके पीछे भागता है, लेकिन ध्यान भटकने की वजह से अनफॉर्चुनेटली वो उस दलदल में गिर जाता है। फिर बॉर्ग अपने ग्रुप के लोगों से उसे बाहर निकालने में मदद माँगता है, लेकिन कोई भी उसकी मदद नहीं करता। वो सभी उसके ग्रुप को छोड़कर एल्विन के पास जाने लग जाते हैं। किसी को भी बॉर्ग की मदद ना करता हुआ देखकर तभी टेजोक नाम का एक बूढ़ा आदमी बॉर्ग को बाहर निकालने लगता है और थोड़ी देर कोशिश करने के बाद वो ज़िंदा बाहर आ जाता है। इसके बाद देखते हैं कि चलते चलते रात हो गई है और रात में अना आग के पास बैठी होती है। तभी एल्विन उसके पास आकर कुछ खाने के लिए इंसेक्ट देता है। दोनों बातचीत करने लगते हैं नॉर्मल की तरह। अना उससे पूछती है, तुम तो हाई पोस्ट पर थे ना, तो आखिरकार तुम्हें सजा कैसे मिली? एल्विन कहता है कि भले ही मैं प्रेसिडेंट काउंसलर हुआ करता था, लेकिन मुझे प्रेसिडेंट के रोल करने का तरीका बिल्कुल पसंद नहीं था और मैं इस पूरे सिस्टम को बदलना चाहता था। इसके साथ ही मुझे प्रेसिडेंट के गलत कामों का भी पता चल गया और जब ये बात प्रेसिडेंट को पता चली कि मुझे ये पता चल गया है तो उन्हें लगा कि मैं उनके लिए खतरा हूँ और उन्होंने मुझे गद्दार बताते हुए जेल में डाल दिया और अब भी वो मेरे पीछे लगा हुआ है। इधर लाइला और बाकी लोग एल्विन के पास जाने के लिए चल ही रहे होते हैं, तभी उनके सामने दो कैनिबल्स आते हैं जो यहाँ पर बहुत समय से रह रहे हैं। वो इनके ऊपर अटैक कर देते हैं और मारिया नाम के एक औरत को पकड़कर खत्म। फिर कैनिबल से बचने के लिए लाइला और बाकी सभी एक जगह पर छिप जाते हैं। दूसरी ओर जब मारिया के चीख खाना को सुनाई देती है तो वो एल्विन को मारे की मदद करने के लिए कहती है। लेकिन एल्विन कहता है कि अब तक मारिया मर चुकी होगी, वहाँ जाकर कोई फ़ायदा होगा नहीं हमारा। मेरी ज़िम्मेदारी सिर्फ़ तुम्हें यहाँ से बाहर निकलना है, ना कि बाकी लोगों को। इस पर अना उससे कहती है कि तुम डरपोक हो और मारे को बचाने के लिए इसलिए नहीं जा रहे हो क्योंकि तुम्हें डर लग रहा है। ये सुनकर एल्विन ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हुए कहता है कि आ वो क्रिएचर्स मुझे अपना शिकार बना लो। एल्विन को इस तरह कूदता हुआ देखकर वो तो रोने ही लगती है। अब अना को रोते हुए देखकर एल्विन अपना गुस्सा शांत करता है। उधर बॉर्ग और टेजुक लाइला को पत्थर के पीछे छिपा हुआ देख लेते हैं और बॉर्ग अब लाइला से बदला लेने के लिए उसे मारने की कोशिश करता है। लेकिन लाइला बचाव में कहती है, मैं एल्विन के ग्रुप में इसलिए जाना चाहती थी क्योंकि गवर्नमेंट ने मुझे एल्विन को वापस लाने का काम दिया है। एल्विन प्रेसिडेंट का काउंसलर था और अगर हम उसे गवर्नमेंट को सौंप देंगे तो हम ज़िंदा बच सकते हैं। बॉर्ग को उसकी बातों से कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं और फिर भी वो उसको मारने के लिए आगे बढ़ता है। ये देखकर खुद को बचाने के लिए लाइला भागने लगती है। लेकिन भागते हुए फंगस की तरह दिखने वाला क्रिएचर ज़मीन से निकलता है और उसे पकड़ लेता है, मगर कोई भी लाइला की मदद करने के लिए आगे नहीं बढ़ता। फिर लाइला को मरने के लिए छोड़कर सभी बॉर्ग के साथ आगे बढ़ जाते हैं। बॉर्ग उनके साथ मिलकर एक प्लान बनाता है कि वो एल्विन को गवर्नमेंट को देकर ज़िंदा बच सकते हैं। फिर टेजुक भी बॉर्ग के प्लान में शामिल होता है और वो आगे जाकर एल्विन और अना से मदद माँगता है। लेकिन एल्विन अना को उससे दूर रहने के लिए कहता है क्योंकि उसे टेजुक पर जरा भी विश्वास नहीं होता। पर एल्विन की बातों को न मानकर अना टेजुक के पास जाने लग जाती है। तभी बॉर्ग एल्विन के सर पर लोहे का हथियार फेंक कर मारता है, जिससे वो तुरंत बेहोश हो जाता है। जब उसे होश आता है तो वो देखता है कि बॉर्ग ने उससे और अना को बंदी बना लिया है। इसके बाद बॉर्ग एल्विन को अपने कंधे पर उठाकर लाइला की बताई हुई जगह पर लेके जाता है, जहाँ पर मैटिस उसका इंतज़ार कर रहा होता है। फिर बॉर्ग एल्विन को एक जगह पर छोड़कर मैटिस के पास जाता है और बताता है कि मैंने एल्विन को पकड़ लिया। ये सुनकर फिर मैटिस बॉर्ग के साथ एल्विन के पास आता है, लेकिन वो देखता है कि वहाँ पर एल्विन है ही नहीं, क्योंकि जब बॉर्ग और मैटिस बात कर रहे थे तो उस मौके का फ़ायदा उठाकर एल्विन वहाँ से भाग गया था। इधर मैटिस बॉर्ग का झूठ जानने के बाद बड़ा गुस्सा हो जाता है और वो बॉर्ग के ऊपर गोलियाँ चलाकर उसे मार डालता है। अब मैटिस खुद एल्विन को ढूँढने का काम शुरू करता है। वहाँ उसे अना और टेजुक मिलते हैं, जो उसी बिल्डिंग में छिपे हुए थे। मैटिस टेजुक को भी मार देता है और अना को पकड़कर उसे गन पॉइंट पर रखकर एल्विन को बाहर निकालने के लिए कहता है। बेचारे एल्विन को ना चाहते हुए भी अना को बचाने के लिए मैटिस के सामने आना पड़ता है। तभी एक जोक नाम का कैदी मैटिस पर बंदूक तानकर अना को फ्री करने के लिए कहता है। मैटिस अना को छोड़ने के बदले एल्विन को उसके पास आने की शर्त रखता है। एल्विन भी उसकी शर्त मानकर आगे बढ़ता है कि तभी पीछे से जख्मी हालत में बर्ग मैटिस के सर पर अटैक करके उसे ही मार डालता है। अब एल्विन तो बच जाता है, लेकिन अना वहीं पर बेहोश होकर गिर जाती है, क्योंकि मरने से पहले मैटिस ने उसको एक इंजेक्शन दिया था। अब एल्विन उसे बचाने के लिए बॉर्ग को थैंक्स कहता है, पर गोली लगने की वजह से बॉर्ग वहीं पर अपना दम तोड़ देता है। अब सिर्फ़ एल्विन, अना और जोक नाम का आदमी ही ज़िंदा बचे हैं। बिल्डिंग से बाहर वो समुद्र में जगह जगह मिट्टी और कीचड़ के टुकड़े देखते हैं। एल्विन अपना दिमाग लगाता है और मिट्टी के टुकड़ों को नाव की तरह इस्तेमाल करके आगे बढ़ने लगता है, लेकिन थोड़ी देर बाद मिट्टी के ऊपर पानी भरने लगता है। तभी अना को होश भी आ जाता है। एल्विन और अना को बचाने के लिए जोक खुद पानी में कूद जाता है और एक बड़ा अंडर वाटर क्रिएचर आकर उसे अपने साथ लेके जाता है। ये देखकर बेचारे एल्विन और अना उदास हो जाते हैं और जब वो आगे जाते हैं तो एक बहुत ही बड़े डैम से उनके कीचड़ वाली नाव गिर जाती है। फिर तैरते हुए वो दोनों हैप्पीनेस आइलैंड पर पहुँच जाते हैं।
एल्विन को वहाँ पर बने हुए प्रेसिडेंट के सीक्रेट बेस के बारे में पता होता है, जिसमें एक स्पेस क्राफ्ट है। लेकिन एल्विन उस सीक्रेट बेस को एक्टिवेट करने के पासवर्ड का आखिरी नंबर भूल चुका है। अब एल्विन बताता है कि पिछली बार जब मैं प्रेसिडेंट के साथ यहाँ पर आया था, तब उन्होंने मुझे एक पहेली पूछी थी, लेकिन मैं उसका जवाब नहीं दे पाया। तब उन्होंने मेरी तरफ़ नाइन का साइन बनाया था। एल्विन कहता है कि वो कोड गलत होगा क्योंकि प्रेसिडेंट इतनी आसानी से पासवर्ड नहीं बताएगा। लेकिन अना को प्रेसिडेंट के साइन पर पूरा विश्वास होता है और वो कहती है कि आखिरी नंबर नाइन ही होगा, तुम करो। एल्विन और अना आँख बंद करके विश्वास करते हैं और three five eight nine password डालकर वो बेस ओपन हो जाता है। उसके अंदर उन्हें स्पेस क्राफ्ट दिखाई देता है, जिसको देखकर दोनों खुश हो जाते हैं। अब वो दोनों स्पेस क्राफ्ट में बैठकर टाइटेनियम प्लेनेट को छोड़कर किसी नए प्लेनेट को ढूँढने के लिए अंतरिक्ष में निकल जाते हैं। उनके इस मिशन के सक्सेसफुल होने के साथ ही ये मूवी यहाँ पर खत्म होती।